छात्राओं, आज हम अपने BA part 1st के पहले पेपर प्राचीन भारत के इतिहास के अंतर्गत सिंधु सरस्वती सभ्यता के बारे में बात करेंगे। हमने अपने पिछले लेक्चर में सिंधु सरस्वती सभ्यता के काल निर्धारण के बारे में, उसके विस्तार क्षेत्र को देखा, उसके प्रमुख शहरों की बात की और उसकी प्रमुख विशेषताओं के बारे में हमने पढ़ा। आज हम उनके जीवन के बारे में देखेंगे कि उनका आर्थिक जीवन किस प्रकार का था, राजनीतिक जीवन किस प्रकार का था, सामाजिक जीवन किस प्रकार का था, अर्थात सिंधु सरस्वती सभ्यता किस प्रकार की थी उसके बारे में हम आज बात करेंगे। सबसे पहले हम बात करेंगे उनकी आर्थिक गतिविधियों की। उत्खनन स्थल पर प्राप्त अवशेषों के आधार पर, क्योंकि सिंधु सरस्वती सभ्यता की जो लिपि है उस लिपि को हमें पढ़ने में सफलता प्राप्त नहीं हुई है, इसलिए सिंधु सरस्वती सभ्यता के बारे में हमें जो भी जानकारी हम प्राप्त कर रहे हैं वह सब जो उत्खनन स्थल में प्राप्त जो सामग्री है उसके आधार पर ही हम उनके उनके जीवन के बारे में, इस सभ्यता के बारे में हम विस्तार से जानने का प्रयास करते हैं। तो सिंधु सरस्वती सभ्यता में प्राप्त जो अवशेष हैं उनके आधार पर हम ये कह सकते हैं कि उनकी आर्थिक गतिविधियों में कृषि, व्यापार और पशुपालन प्रमुख रूप से उनकी आर्थिक गतिविधियां थी। क्योंकि एक नगरीय सभ्यता थी तो उनका व्यापार और उनके जो उद्योग धंधे थे वो भी बहुत ज़्यादा विकसित थे। सिंधु घाटी सभ्यता को हम कृषि प्रधान सभ्यता मान सकते हैं, उनकी अर्थव्यवस्था को कृषि प्रधान मान सकते हैं और प्राप्त अवशेषों के आधार पर हम ये कह सकते हैं कि वे लोग गेहूं, जौ, राई, मटर, ज्वार आदि अनाज पैदा करते थे। तिल व सरसों की भी उपज लिया करते थे। सबसे पहले कपास भी यहीं पर पैदा की गई, इसीलिए यूनानी सभ्यता के लोग कपास को सिंडन के नाम से पुकारते हैं। यहाँ पर जो गेहूं प्राप्त हुआ है उसकी हमें दो किस्में प्राप्त हुई हैं और जो जौ प्राप्त हुआ है वह बहुत ही उन्नत किस्म का जौ हमको मिला है, जिससे हम ये कह सकते हैं कि हड़प्पा की कृषि व्यवस्था बहुत उन्नत अवस्था में थी। कृषि व्यवसाय के साथ साथ या कृषि कर्म के साथ साथ वे पशुपालन पर भी उन बहुत ज़्यादा ध्यान दिया करते थे और इस पशुपालन का प्रयोग यानी इन पशुओं का प्रयोग वो दूध, मांस और कृषि कार्यों तथा भार ढोने के लिए किया करते थे। बैल, गाय, भैंस, बकरी, भेड़, कुत्ते, बिल्ली, मोर, हाथी, सुअर, बकरी और मुर्गियों को पाला जाता था। उन्हें घोड़े की जानकारी थी या नहीं थी इसके बारे में प्रामाणिक रूप से कोई बात नहीं कही जा सकती है।
किंतु इतना अवश्य है कि तांबा वहाँ पर प्रचुर मात्रा में प्राप्त मिलता है, जिससे के बारे में यह कहा जा सकता है कि राजस्थान के खेतड़ी से वो इस तांबे को प्राप्त करते थे और जो सोना हमें वहाँ मिला है वह दक्षिण भारत से सोने को प्राप्त किया करते थे। उद्योग धंधों के अंतर्गत अगर हम बात करें तो मिट्टी के बर्तन बनाने की कला बहुत अधिक विकसित थी। मिट्टी के बर्तनों को ना सिर्फ पका के बनाया जाता था, बल्कि उनको काले रंग से चित्रित भी किया जाता था। मिट्टी से पका करके ईंटें, मकान बनाने के लिए ईंटें भी पका कर बनाई जाती थी। कपड़े को बनाने का व्यवसाय भी अन्य अत्यंत उन्नत अवस्था में था, जिसको कि विदेशों में निर्यात भी किया जाता था। जेवर बनाने का या जौहरी का काम भी उन्नत अवस्था में था। इसके अतिरिक्त मणके बनाने के बहुत सारे उद्योग हमको उत्खनन स्थलों पे प्राप्त हुए हैं, जो यह बताता है कि मनके बनाने का या ताबीज बनाने का कार्य बहुत ही अधिक लोकप्रिय था। हमें बहुत सारी धातुओं की चीज़ें वहाँ पर मिली हैं, लेकिन लोहे की धातु अभी तक मिली नहीं है, इसलिए यह जानकारी अभी तक प्रामाणिक नहीं हो पाती है कि वे लोहे को जानते थे या नहीं। यहाँ के लोग आपस में पत्थर, धातु, शल्क आदि का व्यापार करते थे। एक बड़े भूभाग में ढेर सारी मृण मुद्राएँ हमें मिली हैं। एक रूप लिपि और मानकी, मानकीकृत मापतोल के प्रमाण मिले हैं। चक्के से वे परिचित थे और शायद रथ जैसे वाहन का प्रयोग उनके द्वारा किया जाता था। अफगानिस्तान और फारस से उनका व्यापार था। उन्होंने उत्तरी अफगानिस्तान में एक व्यापारिक वाणिज्यिक उपनिवेश स्थापित किया था, जिससे उन्हें व्यापार में सहूलियत होती थी। बहुत सी सैंधव सीलें हमें मेसोपोटामिया में मिली हैं, जिनसे हमें ये पता लगता है कि वे लोग निर्यात और आयात यानी कि मेसोपोटामिया के साथ में उनके व्यापारिक संबंध थे। मेसोपोटामिया के अभिलेखों में मेलुहा के साथ व्यापार के प्रमाण मिलते हैं। सिंधु सरस्वती सभ्यता के अंदर दो प्रमुख व्यापारिक केंद्रों का उल्लेख मिलता है, एक दिलमुन और दूसरा माकन। दिलमुन की पहचान शायद फारस की खाड़ी की बहरीन से की जा सकती है। और इस प्रकार हम ये देखते हैं कि क्योंकि उनका निर्यात और आयात भी उनके द्वारा किया जाता था, लोथल के अंदर हमको बंदरगाह भी प्राप्त हुआ है, वहाँ पर व्यापारिक बस्ती भी हमको प्राप्त हुई है, जिससे यह पता लगता है कि उनका व्यापार बहुत ही उन्नत अवस्था में था।
आर्थिक अवस्था के बाद हम बात करते हैं राजनीतिक जीवन की। जिस प्रकार से सुनियोजित नगर निर्माण हमको मिला है, जिस प्रकार से हमें व्यापारिक बस्ती मिली है, बंदरगाह मिले हैं, बैरक मिली है, सार्वजनिक स्नानागार मिला है, विदेशों के साथ में व्यापारिक संबंध हमको पता चलते हैं, वो बिना किसी सुदृढ़ राजनीतिक सत्ता के संभव नहीं है। किंतु हमें इसके बारे में कोई बहुत पुख्ता प्रमाण नहीं मिले हैं कि वहाँ की शासन व्यवस्था किस प्रकार की थी, शासक कैसे थे। लेकिन नगर व्यवस्था को देखकर लगता है कि जिस तरीके से वर्तमान में नगर निगम या नगर पालिका जैसी स्थानीय संस्थाएँ हैं जो कि नगर की व्यवस्था की देखरेख करती हैं, उसी प्रकार की नगर व्यवस्था शायद इन नगरों में भी रही होगी। राजनीतिक जीवन के बाद हम बात करते हैं धार्मिक जीवन में। हड़प्पा में हमें पकी हुई मिट्टी की बहुत सारी स्त्री मूर्ति मूर्तिकाएँ प्राप्त हुई हैं। उनमें से एक मूर्ति में स्त्री के गर्भ से निकलता हुआ पौधा दिखाया गया है, जिसके कारण इतिहासकार यह मानते हैं कि यह मातृशक्ति की या पृथ्वी की प्रतिमा है, जिसमें जिसका संबंध पौधे के जन्म और वृद्धि से रहा होगा। और यहाँ के लोग धरती को उर्वरक उर्वरकता की देवी समझते थे और उसकी पूजा करते थे, जिस तरीके से नील में देवी आइसिस की पूजा की जाती थी। प्रमाणों के आधार पर ही यह माना जाता है कि सिंधु सरस्वती सभ्यता मातृ सत्तात्मक थी, मातृ प्रधान थी। धौलावीरा के अंदर हमें एक दुर्ग में एक कुआँ मिला है जिसमें नीचे की ओर सीढ़ियाँ जाती है और वहाँ खिड़की में दीपक जलाने के सबूत भी हमको मिलते हैं। उस कुएँ में सरस्वती नदी का पानी आता था, तो शायद सिंधु सरस्वती सभ्यता के लोग उस कुएँ के जरिए, सिंधु घाटी के लोग उस कुएँ के जरिए सरस्वती की पूजा किया करते थे। सिंधु घाट सरस्वती सभ्यता के नगरों में हमें एक और सील मिली है जिसमें एक योगी का चित्र है जो तीन या चार मुख वाला है और जिसकी बहुत बड़ी बड़ी जटाएँ हैं, जिसने एक हाथ अपने त्रिशूल पे रखा हुआ है और उसके चारों तरफ पशु बैठे हुए हैं। इतिहासकारों का मानना है कि यह जो चित्र है वह योगी शिव का है, पशुपतिनाथ के रूप में शिव का यह चित्र है जिसको कि प्रथम पुरुष माना गया है।
मेवाड़ में जो कभी सिंधु घाटी सभ्यता की सीमा थी, वहाँ आज भी हमें चार मुख वाले शिव के अवतार एक लिंग, एक एक लिंगनाथ जी की पूजा होते हुए दिखाई देती है। सिंधु घाटी की सभ्यता के लोग प्रकृति के उपासक थे। पुरुष के रूप में शिव और प्रकृति के रूप में शक्ति की उपासना किया करते थे। कालीबंगा और लोथल में हमें कुछ जगह कुंड भी मिले हैं, जिससे ऐसा लगता है कि शायद यज्ञ इत्यादि वहाँ पर किए जाते थे। वहाँ पर हमें स्वास्तिक के चित्र भी मिलते हैं। कुछ इतिहासकारों का मानना है कि हिंदू धर्म द्रविड़ों का मूल धर्म था और शिव द्रविड़ों के देवता थे, जिन्हें आर्यों ने अपना लिया था। पर इसके बारे में हमें बहुत ज़्यादा प्रामाणिक जानकारी प्राप्त नहीं होती है। सिंधु सभ्यता के लोग अपने शवों को तीन प्रकार से उनका अंतिम संस्कार किया करते थे। कुछ जगह पर शवों को जलाया जाता था तो कुछ जगह शवों को गाढ़ा जाता था जहाँ पर हमें कब्रें मिली हैं, और कुछ जगह कब्रों में अंदर हमें राख और अस्थियाँ भी मिली हैं, जिसमें ऐसा लगता है कि शवों को शवदाह करने के बाद उन्हें उनकी अस्थियों को और उनकी राख को कब्र के अंदर दफन कर दिया जाता था। सिंधु सरस्वती सभ्यता में हमें किसी भी मंदिर का कोई अवशेष नहीं मिला है। सिर्फ एक विशाल स्नानागार है जिसके आधार पर हम ये मान सकते हैं कि यह एक धार्मिक क्रिया के रूप में यहाँ पर स्नान किए जाते होंगे, जिस प्रकार से आज हम तालाबों या नदियों में धार्मिक क्रियाओं को करने के लिए स्नान किया करते थे। धार्मिक जीवन के बाद हम बात करते हैं उनके शिल्प और तकनीकी ज्ञान के बारे में। मेसोपोटामिया के लोगों की तरह यहाँ भी लेखन कला का विकास हो चुका था। सबसे पहले अठारह सौ तिरपन में हड़प्पा लिपि जिसे कहा गया है उसका हमें नमूना मिला था। 1923 में पूरी लिपि प्रकाश में आ चुकी है, किंतु अभी तक इस लिपि को पढ़ा नहीं जा सका है। लिपि जिस दिन पढ़ी जा सकेगी उसके बाद हमें इस सभ्यता के बारे में हो सकता है कि कोई बहुत ज़्यादा नई नई जानकारियाँ भी हमको प्राप्त हों।
यहाँ पर इन लोगों ने माप तोल के लिए बाट आदि का आविष्कार कर लिया था। इनके जो तोल थे वह सोलह के आवर्तक में था, यानी सोलह, बत्तीस, अड़तालीस, चौंसठ, एक सौ साठ, तीन सौ बीस, छः सौ चालीस, बारह सौ अस्सी, यानी सोलह के आधार पर बाट का तोल हुआ करता था। और आधुनिक काल में भी हम एक रुपये के अंदर सोलह आने मानते हैं। एक किलो में चार पाव होते हैं और हर पाव में चार कनवा, यानी एक किलो में भी कितने कनवे हुए? सोलह कनवे हुए। शिल्प के अंतर्गत हम देखते हैं कि जिस प्रकार से पक्की ईंटों के मकान उनके द्वारा बनाए गए हैं, स्नानागार उनके द्वारा बनाए गए हैं, लोथल के अंदर जो बना बंदरगाह बनाया गया है, वह उनकी उच्च तकनीकी के बारे में हमें जानकारी प्रदान करता है। अब बात यह आती है कि इतनी विकसित सभ्यता का आखिरकार पतन कैसे हुआ। सिंधु सरस्वती सभ्यता के पतन के बारे में हमें बहुत सारे मत मिलते हैं। कुछ इतिहासकारों का मानना है कि सिंधु नदी में भीषण बाढ़ आई होगी, जिसकी वजह से सिंधु सरस्वती न भीषण बाढ़ आई होगी, या फिर सिंधु नदी ने अपना रास्ता बदल लिया और जिस तरीके से हम मानते हैं कि सरस्वती नदी ने भी अपना मार्ग बदल लिया होगा, इसकी वजह से यह सभ्यता समाप्त हो गई। कुछ इतिहासकारों का यह मानना है कि आर्य विदेशी थे, उन्होंने यहाँ पर आक्रमण किया और उसकी वजह से सिंधु के लोग अपने स्थानों को रातों रात छोड़ करके यहाँ से चले गए। कुछ इतिहासकारों का मानना है कि जलवायु परिवर्तन एवं पारिस्थितिक असंतुलन, बाढ़ तथा भूतात्विक परिवर्तन, महामारी आदि के कारण भी इस सभ्यता का अवसान हुआ होगा। लेकिन इस सभ्यता का वस्तुतः अवसान कैसे हुआ, इसके बारे में बहुत ज़्यादा प्रामाणिक रूप से कोई बात नहीं की जा सकती। हो सकता है अलग-अलग समय पर अलग-अलग नगरों का पतन हुआ हो और ये सभी कारण उसके अंदर जिम्मेदार रहे होंगे। भीषण अग्निकांड के प्रमाण भी हमें मिलते हैं, बाढ़ के प्रमाण भी मिलते हैं। मोहनजोदड़ो में एक कमरे में चौदह नर कंकाल मिले हैं जो आक्रमण, आगजनी या महामारी के संकेत देते हैं। तो लेकिन इतना अवश्य है कि एक विकसित सभ्यता, एक उन्नत सभ्यता अचानक समाप्त हो गई और उसके लिए जलवायु परिवर्तन, आक्रमण, भूतात्विक परिवर्तन, महामारी जैसे कारण जिम्मेदार रहे होंगे। और भारत को एक विकसित सभ्यता हम देखने को मिली। हम एक विकसित सभ्यता का इतिहास अपने अंदर समेट के रखते हैं। यह हमें उत्खनन स्थलों की जानकारी से हमें प्राप्त ये जानकारी मिलती है। कुछ इतिहासकारों का ये मानना है कि यह सभ्यता दो समानांतर रूप में विकसित हुई। तो जहाँ इस नगरीय सभ्यता का अवसान हुआ, वहाँ सरस्वती के किनारे किनारे आर्य सभ्यता विकसित होने लगी और सिंधु नदी ने शायद अपना अपना बहाव क्षेत्र बदल लिया होगा, जलवायु परिवर्तित हो गई होगी, जिसके कारण ये नगर धीरे धीरे निर्जन व समाप्त हो गए।